इस वक्त की बड़ी खबर, लोकसभा राज्यसभा में विपक्ष का हंगामा। हंगामे के बाद राज्यसभा की कार्रवाई स्थगित। 12 बजे तक के लिए कार्रवाई की गई स्थगित। रणदीप सुरजेवाला को हिरासत में ले लिया गया है। बीवी श्रीनिवास भी हिरासत में लिए गए। तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। ट्रैक्टर चलाने के मामले में कार्रवाई हुई तो कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने आज किसी को तब हैरानी कर दिया है जब सुबह सुबह वो दिल्ली की सड़कों पर ट्रैक्टर चलाते नजर आए। तो राहुल गांधी ने उस वक्त सबको हैरान कर दिया। इसी ट्रैक्टर चलाने को लेकर वो संसद भवन ट्रैक्टर लेकर पहुंच रहे थे, इसी पर कार्रवाई की गई है। श्रीनिवास और रणदीप सुरजेवाला को हिरासत में ले लिया गया है। तो बड़ी कार्रवाई की गई है। लोकसभा और राज्यसभा में विपक्ष का हंगामा। वहीं इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता शहबाज जुड़ चुके हैं। शहबाज, ट्रैक्टर चलाकर संसद पहुंचे कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, आज एक अलग ही रूप देखने को मिला।
कांग्रेस की तो कांग्रेस लगातार जो है वो तीन कृषि कानूनों के खिलाफ वो लगातार किसानों के समर्थन में दिखाई दे रही है। और आज एक बार फिर राहुल गांधी का एक अलग ही रूप देखने को मिला कि जब वो ट्रैक्टर लेकर दिल्ली की सड़कों पर दिखाई दिए और उसमें तमाम कांग्रेस के जितने भी बड़े दिग्गज नेता हैं, चाहे वो रणदीप सुरजेवाला हो चाहे श्रीनिवासन हो, वो तमाम नेता उनके साथ थे। और जिसके बाद वो प्रदर्शन करने के लिए निकल रहे थे, अपना विरोध दर्ज करा रहे थे और किसान विरोधी एक तीनों कानून बिल को वापस लेने की मांग लगा हुआ एक बड़ा सा बोर्ड ट्रैक्टर के आगे देखा गया और उस ट्रैक्टर को राहुल गांधी चलाते हुए देखे गए। तो एक बहुत बड़ा एक कदम है जो आज कांग्रेस ने उठाया है। और लगातार आप भी देख रहे हैं संसद भी चल रही है और संसद और राज्यसभा की जो कार्रवाई है वो लगातार इसी मसलों को लेकर ठीक तरीके से नहीं चल रही है। आए दिन कांग्रेस जो है वो तीन कृषि बिल हो चाहे वो पेगासस जासूसी कांड हो, लगातार सरकार पर हमलावर दिखाई दे रही है, क्योंकि अगर मुख्य विपक्षी के तौर पर कांग्रेस हमेशा से बीजेपी को घेरने की फिराक में दिखाई दे रही है।
बिल्कुल शहबाज खान, कांग्रेस सांसद राहुल गांधी का ये जो ट्रैक्टर मार्च था, एक तरह से इसको आप कहीं ना कहीं कृषि कानूनों से और किसानों के पक्ष में उन्होंने ये ट्रैक्टर मार्च निकाला, ये तो साफ जाहिर हो रहा है। लेकिन बड़ी कार्रवाई भी की गई है रणदीप सुरजेवाला और श्रीनिवास पर।
बिल्कुल, अगर बताना चाहूंगा कि जिस तरीके से ये तीनों कृषि कानून बिल के खिलाफ आज कांग्रेसियों ने प्रदर्शन किया, उसके खिलाफ जो प्रशासन की तरफ से कांग्रेसियों को हिरासत में लिया गया है, उन पर धारा 144 का उल्लंघन करने का आरोप लगाया है और इसी उल्लंघन के आरोप के तहत रणदीप सुरजेवाला हैं और श्रीनिवासन है और तमाम कांग्रेस के अन्य कार्यकर्ता जो लगातार जो इस प्रदर्शन में शामिल थे उनको पुलिस ने हिरासत में लिया है और हिरासत में लेकर वो पुलिस लाइन की तरफ ले जा रही है। हालांकि अब देखना होगा कि कांग्रेस जो है इस मुद्दे को किस तरीके से और किस तरीके से उठाती है आने वाले दिनों में, क्योंकि लगातार ये प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। रणदीप सुरजेवाला भी कल एक श्रद्धांजलि सभा में पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने किसानों को जितने भी मतलब इस दौरान खत्म हुए हैं उनको एक श्रद्धांजलि सभा रखी गई थी। क्यों बीते 7 से 8 महीने से जो ये लगातार प्रदर्शन चला आ रहा है, अब तो किसानों ने वहां पर संसद के बगल में अपनी एक छोटी संसद लगाई है, जहां आज महिलाओं को भी आज इस उसमें पहुंचना था और लगातार वहां पर हालांकि प्रशासन की तरफ से भी काफी तैयारियां की गई हैं, डबल लेयर बैरिकेडिंग लगाई गई है ताकि महिलाएं जो हैं इस प्रदर्शन में शामिल ना हो पाए, क्योंकि जिस तरीके से सरकार ने अपील करी थी कि आप लोग जो है इसको ना करें, बातचीत करके इस मैटर को सॉल्व कर लें, लेकिन चाहे वो राकेश टिकैत हों।
बिल्कुल शहबाज, ये साफ तौर पर देखने को मिल रहा है कि संसद का मानसून सत्र चल रहा है और विपक्ष कोई मौका नहीं छोड़ने वाला है कि जिसमें वो केंद्र सरकार को घेरे ना, और यही मुद्दे हैं जो लगातार उठते भी चले आए हैं।
जी जी।
तो उसको लेकर एक बार फिर राहुल गांधी का एक अलग ही चेहरा रूप सामने आया। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो राहुल गांधी ने आज सबको चौंका दिया जब कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ट्रैक्टर से संसद भवन पहुंचे। हालांकि इस पर कार्रवाई की गई है जिसमें रणदीप सुरजेवाला और बीवी श्रीनिवासन को गिरफ्तार कार्रवाई के तहत उनको कार्रवाई की गई है उनके ऊपर। तो बता दें कि 12 बजे तक वहीं स्थगित कर दिया गया है संसद का मानसून सत्र। लोकसभा और राज्यसभा की कार्रवाई 12 बजे तक स्थगित कर दी गई है। वहीं अगली बड़ी खबर हमीरपुर से सामने आ रही है। पीएससी के सामने सभी एम्बुलेंस का चक्का जाम, पायलट व ईएमटी का जोरदार प्रदर्शन। तो ठेका प्रथा बंद करो जैसी कई मांगों को लेकर प्रदर्शन। पीएससी सुमेरपुर के सामने तपोभूमि स्थल का पूरा मामला। तो हमीरपुर से बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, जहां पर एम्बुलेंस चालकों का प्रदर्शन, चक्का जाम किया गया। पीएससी के सामने सभी एम्बुलेंस इस समय हड़ताल पर है। पायलट व ईएमटी का जोरदार स्वागत है। ठेका प्रथा जो चल रही है उसे बंद करने का मांग करते हुए ये प्रदर्शन किया गया।
वहीं अगली बड़ी खबर इस वक्त की लखनऊ से सामने आ रही है। पुलिस को बड़ी सफलता मिली है, जहां पर माया मसायर ग्रुप का 25,000 का इनामी गिरफ्तार, आरोपी जयप्रकाश प्रजापति किया गया गिरफ्तार। आरोपी पर गोमती नगर थाने में दर्ज है 19 मुकदमे। तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, जहां 25,000 का इनामी मसायर ग्रुप का गिरफ्तार किया गया है। आरोपी जयप्रकाश प्रजापति को गिरफ्तार कर लिया गया है। आरोपी पर गोमती नगर थाने में 19 मुकदमे दर्ज है। वहीं अगली बड़ी खबर इस वक्त की हरदोई से सामने आ रही है। पारिवारिक कलह में चल रही गोली, युवक को गंभीर हालत में भेजा गया अस्पताल। गोलीकांड की पुलिस को मिली जानकारी, आरोपी युवक ने पुलिस में किया सरेंडर। बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, शाहबाद कोतवाली के बस स्टैंड का ये पूरा मामला है, जहां पारिवारिक कलह के चलते गोली कांड सामने आया है। गोली चला दी गई, हालांकि घायल युवक को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं जिसने गोली चलाई उसने खुद सरेंडर कर दिया।